चलिए एक सेंटेंस है, अगर आपसे कोई भी पूछता है कि कौन तैयार है, अगर आपसे पूछा जाए कौन तैयार है, आप शायद देखकर आपको लग रहा होगा कि इतने इजी सेंटेंस मैं आपसे क्यों पूछ रहा हूं। क्यों? क्योंकि कौन तैयार है कि English who is who is ready. लेकिन क्या आपको पता है कि आप किसी से यह पूछ दीजिए कौन-कौन तैयार है, उसकी English क्या होगी। अब कौन कौन तैयार है, इतना छोटा सा सेंटेंस, कौन तैयार है, कौन कौन तैयार है। Sometimes what happened, we commit mistake in small things and we want to learn some big things, more and more things. हम गलतियां अक्सर छोटी चीजों में करते हैं और इंतजार करते हैं कि बड़ी-बड़ी चीजें हमें सीखने को मिल जाए, और इस चक्कर में आपका बेस तैयार नहीं होता है और आप English में हमेशा संघर्ष करते हैं। देखिए कितनी छोटी सी चीज है, कौन तैयार है, who is ready, और मैंने दूसरा सेंटेंस लिख दिया कौन-कौन तैयार है, इसकी English क्या होगी। इसको दूसरे तरीके से समझ-, समझते हैं। अगर आपको बोलना हो, इसको पास्ट में भी समझते हैं, अगर आपको बोलना हो कि कौन बीमार था, क्वेश्चन मार्क, चूंकि क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कौन बीमार था, इसको तो आप एक झटके से बहुत आसानी तरीके से बोल देते हैं who was ill, कौन बीमार था, who was ill. लेकिन अगर इसी को यह पूछा जाए कौन-कौन बीमार था, इसकी English क्या होगी, तो अगर यह पूछ दिया जाए कौन कौन बीमार था, अब कौन-कौन बीमार था, इसकी English क्या होगी, तो आज सीखते हैं। बहुत ही सिंपल basic sentences है, कौन तैयार है, who is ready, और कौन-कौन तैयार है, इसकी English क्या होगी। कौन बीमार था, who was ill, क्योंकि बीमार की English इल होती है, और था पास्ट में हम वाज का यूज करते हैं, who was ill. अब सेंटेंस है कौन-कौन बीमार था, इसकी English क्या होगी। तो इसको जानने से पहले ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि अगर आप सिंगुलर की बात कर रहे हैं, मतलब सिर्फ एक बार पूछा गया है, ये सिंगुलर है, कौन तैयार है, तो आप सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे, who is, singular verb है ये। लेकिन जैसे अगर आप पूछते हैं कि कौन-कौन तैयार है, it means आप प्लूरल बना रहे हैं इसे, एक से ज्यादा कौन का यूज आप किए हैं, तो ये सिंगुलर वर्ब प्लूरल वर्ब में चेंज हो जाएगा। बस आपको इतना ही काम करना है, मतलब कौन तैयार है, who is ready, और कौन-कौन तैयार है, इसकी English who are ready. है ना आसान? कितना आसान सा चीज है कि आपको अगर सिर्फ बोलना हो कौन तैयार है, who is ready. जैसे अगर आप बोलते हैं कौन-कौन तैयार है तो इज सिंगुलर वर्ब है, आप इसको चेंज कर देंगे प्लूरल वर्ब पर, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब। तो यहां पर इज, इज का जो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब है वो आर होता है। तो कौन तैयार है, who is ready, कौन-कौन तैयार है, who are ready. In the same way in past कौन बीमार था, who was ill, और आप सोचें कि कौन-कौन बीमार था, ये सिंगुलर वर्ब का यूज हुआ है इन पास्ट, तो वाज का प्लूरल फॉर्म क्या होगा हेल्पिंग वर्ब में पास्ट में, तो वाज के लिए हम वर का यूज करते हैं, वाज सिंगुलर के लिए यूज होता है और इसका प्लूरल वर का यूज करते हैं। तो कौन-कौन बीमार था, कौन-कौन के लिए हु का यूज करेंगे, और वाज का plural were, W E R E were, ये वही वर है जिसे आप प्यार से वेयर भी बोलते हैं, डब्ल्यू ई आर ई, लेकिन इसे वेयर नहीं पढ़ना है, राइट प्रोनाउंसिएशन वर्ड। तो अगर कौन बीमार था, who was ill, यहां मैंने मिटा दिया कौन बीमार था जो मैंने पहले लिखा था, who was ill, कौन बीमार था, और कौन-कौन बीमार था, इसके English वर। और इसी फॉर्मूला को आप हमेशा यूज करते रहेंगे। मैं कोशिश करूंगा आगे की वीडियो में और इसे डिटेल से बताऊं, क्योंकि बहुत लोगों को इसमें भी कंफ्यूजन है कि हम हु का यूज कहां करें और हुम का यूज कहां करें। तो आपके लिए ये पता होना चाहिए कि हु का यूज कैसे करें, हुम का यूज कैसे करें। इसीलिए इसको मैं कोशिश करूंगा कि पहले हु और हुम को क्लियर कर दूं। आगे वीडियो में मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द एक वीडियो बना दूं जिसमें हु और हुम क्लियर हो जाए, उसके बाद आप देख पाए कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में, पास्ट इंडेफिनिट में आप अगर हैज हैव का यूज कर रहे हैं तो सिंगुलर प्लूरल का यूज आप कैसे करेंगे, सिंगुलर वर्ब का, प्लूरल वर्ब का, वी वन का, वी फाइव का, चूंकि, अ, प्लूरल के साथ आप वी वन का यूज करेंगे, सिंगुलर अगर होगा तो वी फाइव का यूज करेंगे, ये सारी चीजें आप जानते हैं। तो एक चीज जो आपके माइंड में रखना है कि कोई भी सेंटेंस अगर हु से बना रहे हैं, अगर सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे, अगर प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे, प्रेजेंट हो तो इज का, अ, प्लूरल फॉर्म आर होता है, पास्ट हो तो वॉज का प्लूरल फॉर्म वर होता है। कौन बीमार है, who is ill, कौन कौन बीमार है, who are ill, कौन तैयार था, who was ill, कौन कौन तैयार था, who were ill. Thank you.